Hey everyone, welcome back to Microb Talk your on YouTube channel. I Manshi once again with you और आज मैं आप लोगों के साथ डिस्कस करने वाली हूँ National Centre for Cell Science मतलब राष्ट्रीय कोशिका विज्ञान केंद्र। ये एक ऑटोनोमस इंस्टीट्यूट है Department of Biotechnology Ministry of Science and Technology Government of India में पुणे में सिचुएटेड है। सो, इसमें पीएचडी के लिए नोटिफिकेशन रिलीज़ किया है जिसका डिटेल मैं आज आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ। सबसे पहले तो लास्ट डेट है ऑनलाइन एप्लीकेशन की नाइन्थ ऑफ दिसंबर 2024। अब आ जाते हैं क्या क्या क्वालिफिकेशन आपको चाहिए होगी, क्या क्या एलिजिबिलिटी आपको चाहिए होगी अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं। कैंडिडेट जिनके पास पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री है in any branch of science with a strong interest in pursuing research in various areas of modern biology, ठीक है, और उस कैंडिडेट के एटलीस्ट 55% मार्क्स हों या फिर इक्विवेलेंट ग्रेड पॉइंट हो तो वो अप्लाई कर सकता है। 5% का मार्क्स रिलेस जो मार्क्स का रिलैक्सेशन है वो दिया जाएगा S C, S T, O B C candidates को एंड पर्सन विद डिसेबिलिटी को। इसी के साथ साथ आपके पास एक वैलिड फेलोशिप होनी चाहिए, चाहे वो सी एस आई आर से हो, यू जी से हो, D B T category first से हो, I C M R, B I N C और डी एस टी इंस्पायर, तो आप अप्लाई कर सकते हैं। अगर ये नहीं है तो आपके पास ज़रूरी है कि आपने क्वालिफाई किया हो J G double E B I L S examination जो कि कंडक्ट करता है N C V S T I F R in December 2023। जो शॉर्ट लिस्टिंग है कैंडिडेट की वो बेस्ड होगी J G E E B I L S cut off score जो कि स्टैब्लिश होगी N C C S for the interview. इससे अलग कैंडिडेट जो, जिन्होंने क्वालिफाई किया है ओनली लेक्चरशिप यानी कि L S in C S I R U G C NET D B T category second and the project list of I C M R, वो एलिजिबल नहीं है अप्लाई करने के लिए। कुछ और इन्फॉर्मेशन जो इन्होंने यहाँ पर दी है, ठीक है, जैसे कि कैंडिडेट जिन्होंने क्वालिफाई, ये तो मैंने आपको बता ही दिया ऑलरेडी, कुछ नोट में दिया है इन्होंने, ठीक है। अपर एज लिमिट आपको पता ही है जे आर एफ की 28 ईयर्स है, जो कि कब तक वैलिड है, 1 मार्च 2025 तक। क्या क्या रिजर्वेशन है वीमेन कैंडिडेट के लिए, S C, S T, O B C, E W D candidate, E W S candidate के लिए, वो इन्होंने इसमें बताया है। फुल टाइम है ये। एक बार टाइम लाइन आपके साथ शेयर कर लेती हूँ मैं पी एच डी प्रोग्राम की। लास्ट डेट है ऑनलाइन एप्लीकेशन की नाइन्थ ऑफ दिसंबर, जैसे कि मैंने आपको अभी बताया ही था, 2024। Publication of list of short listed candidate होगी twenty of December 2024। First round of interview जो कि ऑनलाइन होंगे 6 से लेके 8 जनवरी तक होंगे एंड डिक्लेरेशन ऑफ रिजल्ट होगा फर्स्ट राउंड का ऑनलाइन जो कि जनवरी 8 2025 सुबह शाम को पाँच बजे, शाम को 7 बजे तक। फाइनल राउंड होगा इंटरव्यू का जो कि अगेन ऑनलाइन ही होने वाला है 9 से 10 जनवरी के बीच में 2025 में। Declaration of result of selected candidate January 2025 होने वाला है।
इससे अलग interaction of finalization of guide in person and joining वो होगी टेन से फोर्टीन फेब्रुअरी ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव के बीच में। अब ये है जो भी सिलेक्टेड स्टूडेंट्स होंगे उन्हें प्रेजेंट होना होगा इंस्टीट्यूट में February ten to fourteen twenty twenty five में, ठीक है। To engage in discussion with scientist या फिर जो भी फाइनलाइज रिसर्च गाइड हैं वो, and complete their joining procedure accommodation during this period will be provided by NCCS. Apply करने के लिए आपको यहाँ पर लिंक दिख रहा है NCCS के लिए, ठीक है, apply online here, तो आप हियर पे क्लिक करके अप्लाई कर पाएंगे। लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप लोगों को प्रोवाइड करा दूंगी डायरेक्ट एप्लीकेशन का। सो यस, ये था हमारा आज का वीडियो जिसमें आपने जाना कि NCCS Pune यानी कि national centre for cell science, ठीक है, राष्ट्रीय कोशिका विज्ञान केंद्र, यहाँ पर जो PhD एडमिशन के लिए नोटिफिकेशन रिलीज़ हुआ है, बहुत ही अच्छा इंस्टीट्यूट है, बहुत प्रेस्टीजियस इंस्टीट्यूट है इंडिया का। तो मैं ज़रूर कहूँगी कि आप यहाँ पर अप्लाई करिए। I hope आप में से कोई एक होगा, कोई एक क्यों बहुत सारे कैंडिडेट होंगे जो सेलेक्ट होंगे। सो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Keep watching Microb Talk and also don't forget to subscribe us.